यहां पर वाटर कैनन का इस्तमाल किया है आपको बता दें कि जाए हो जो है वो चोट पहुंची है इस प्रोटेस्ट के दाडान और यहां पर अगर बात करें तो प्रदेश अद्यक्षाई यूथ कॉंग्रेस के आकाश जो है और उनका कैना है कि हाथ जो है वो चोटिल हुए यहां पर बात करें तो यह जोए देख सकते हैं कि अपने पर पर प्रोटेस्ट किया हूए और प्रिपग जैना है कि अच्छा जो है वो चारि बहुख जारी रहेगा तो यह अब अबहुंगरान के साथ मुम्तला यह तो यह तस्वीर आप देखी पा रहा होंगे और हमारे हमारी समधता जो है उन्होंने ग्राउंड जीरो पर क्या हाल है उसका ज्राइजल या सचिन पाइलेट भी इसमें मौझूद थे बूपिश बगेल मौझूद थे और तमाम कॉंग्रेस के विधायक मौझूद थे युव नजर आ रहे हैं जिसमें जो युवा कॉंग्रिस की महिला कारेकरता जो है वो भी यहाँ पर इस प्रदर्शन में शामिल हुए और कॉंग्रिस के दिगज ने था इसमें शामिल हुए हैं रायपूरसी यसी दी तस्वीर लाइफ तस्वीर भी आप देख पा रहा है कि कैसे water cannon का इस्तामाल किया गया और किस इस water cannon के इस्तामाल के दौराण पुलिस बलका कुछ प्रयोग भी किया गया और इसी में कुछ कॉंग्रेश के कार्यकरता जखमी भी हुए है तो बड़ा जंगी प्रदर्शन यहां पर विधान सभा का गेरा और किस मुद्दे को उसके बाद पुलिस ने पहले वोटर कैनन का इस्तमाल किया ये भी आरोप लग रहे हैं कि बल प्रयोग भी किया गया जिसमें कारेकरता चोटिल भी हुए है तस्वीर आपको दिखा रहे हैं और एक्स्क्लूजिव तस्वीर ये रायपूर विधान सभा का खिराव करने के लि उन्होंने भी खुब नारे बाजी की है और कुल मिलाकर ये विरोध प्रदर्शन जो है ये सरकार को खेरने के लिए प्रदर्शन किया गया था और कांग्रिस का लगातार ये कहना है कि कानून व्यवस्था जो है वो प्रदेश में लचर होती जा रही है और प्रदेश सरका के बस की बात नहीं है कानून विवस्ता को समालना ये लगातार रोप कॉंग्रिस की तरफ से लगा जा रहे हैं और इसी को लेकर यहां पर ये प्रदर्शन किया गया अलगी पुलिस कर्मी जो है वो समझाते और यहां बेरिकेट से दूर करते हुए नजर भी आये देख सकते ह कि पूरे रास्ते को ही बंद कर दिया गया था यहां पर लोए की मोटी मोटी बड़ी बड़ी चुद्धरें लगा दी गई थी ताकि इसे कोई कॉंग्रिस की कारकरता क्रॉस न कर पाएं और पुलिस भल भी यहां पर पूरी तयारी के साथ मुस्तहित था पानी के जो ठीके जो है भावारे जो है वो छोड़े गए और पूरी ताकत कॉंग्रिस की तरब से यहां पर इस प्रदर्शन में देखने को मिली है पूरी ताकत कॉंग्रिस की ओने यहां पर लगा दी तो देखिए तस्पीरें जो है यह पताने के लिए काफी है कि कितना वड़ा जंग्रिस की तरब से आज यहां पर किया गया सेचिन पाइलेट की अगवाई में यह पूरा प्रदर्शन हुआ और लोहे की बड़ी बड़ी चदर यहां पर लगा दी गई थी ताकि कारेकरता जो है वो आगे न बढ़पाएं इसके लिए पूरी व्यवस्था इंतजाम जो है वो पुलिस प्रशासन की तरफ से किया गय सेचिन पाइलेट तमाब भले दिनिता कांगरिस के मौझूद रहें कुछ चोटे आई हैं यह भी जानकारी मिल रही है क्या कुछ चल रहा है महाँ पर अभी जानकारी दीजिए बिल्कुल देखिए यह मैं आपको दिखाना चाहूंगी आप देख सकते हैं कि अभी भी जो कॉंग्रस का प्रदेशन है वो लगातार जारी है और यूथ कॉंग्रस के प्रदेशन है आकाश जो है उनका कहना है कि उनको जान बूच कर छोट पहुँचाए गई और उनका ऐ लगातार जो है वो कारिकरता इस प्रदेशन में आपको नजर आ रहोंगे और दूसरी तरफ अगर बात करें तो दीपक बैज का कहना है कि उनके शार्ट है पार दिगई पुलिस ने पकड़ के उनका कूर्टा फाड़ा दूसरी तरफ जो कारिकरता है उनको चोट पहुचा करें तो आधे ने फिर्कार वो चल रही है कि कि खरता होंगो को हटाया जाए लेकिन कार्यकरता ज्योंग है वो अभी पर मौनुद हमाला कि सकीन पाइलोट जो है वो निकल चुके हैं और पी सीच इद्राइब दीपक बैज भी जो है अभी यहां से रवारा हुए है उस प् तो वाटर कैनन का उपयोग पुलिस ने किया हुआ था लेकिर अब अगर बात करें तो वह अब इस तरह से कुछ किया नहीं जा रहा है लेकिन उसके बाद भी शत्ती प्रेशन के जो कोशिस है वह यूवा कांडरेस के लोग कर रहे हैं यह लोग कर रहे हैं यह आप देख सकते हैं कि किस तरीके से पूरी कोश्युजद है और पुलिस कर दो हैं और कि यहां पर डेटे हूए हैं पुलिस की पूरिकेश को और की जो है वो की जा रही है करी पदादिकारी वो सामने चले गए लग रहा है कि एक से दो घंडे तक यह प्रदेश जो है वो अभी चलेगा हाला कि सचीन पाइलेट जो है वो यहां से रवाना हो चुके है लगी सवाल है कि अगवाई जो कर रहे थे प्रदर्शन हो रहा था वो सब तो चाहे वो प्रदेश अध्यक्ष हो या फिर सचिन पाइलेट हो प्रभारी जो है वो सब तो निकल गए तो जो सेनापती होते हैं वो अगर वहां से मैदान से चले जाते हैं तो फिर यह कुछ करेंगे विधान सबाज वह तीन बजिय तक के लिए स्थागित की गए थी और अभी भी देखिए दीपक बैज फिर से वहाँ पर पहुच गये हैं और आप देखिए कि दीपक बैज फिर से पैरिकेट से उसकी करब पहुच वहा है और वह लगातार दीपक बैज पर दिखाई दे रहे होंगे जो प्रदेश अध्यक्ष है आकास जो है उनका हाथ जो है वो जरूर पूरी तरीके से जक्मी हो गया था हम कोशिश करते हैं कि हम जो है वो सामने जाने की कोशिश करें यहाँ पर काफी जो है वो बैरिकेटिंग की गई है फिर भी जो है हम करता है वो मौझूद है फिर भी मैं कोशिश करती हूं इस प्रकार आप देखने की लगातार प्रदेश में अपराहत का गड़ बन चुका है लगातार यह जो अपराहत का गड़ है उसको रोकने के प्राइस को लेकर आज कंग्रेस पार्दी के साधा माधर बढ़ने कोशिश क करता है और आपको दिखाएं वहां पर किस तरह की जो स्थिती है वो यहां पर है और देखें बैरिकेट्स जो है वो फिर से तोड़ने की कोशिश की जा रही है और अभी जो है दीपक पैस को कारकरता हो ने उठाया हुआ है और यह अभी तक यह था कि दिपक बैस एक पर ल से वापस व्लाटे है और इस तरी के से जुनने है और रहा है है और अब यह था जो है कि अब दिलपल विद्वाज है हमारा गेराओं प्रतियासी क्राहां और सब्सक्राइब आप चिकाव नहीं याद दिये कि चतिश गर को अपराइज बरना बनाए नहीं ने का फिर से अगर समारा जारी रहेगा सब्सक्राइब कर दिये कर दिये करता है किस तरीके से कारी करता हो नहीं जो है वो दीपक बैच को उठाया हुआ है जो है दुबारा वापस वोटे थे यहाँ से और यहाँ पर मुपव सुभूड है उनको विकारिकाफों काताओने उठाया हुआ है यह ब्रारी की गई सबसे भारती जनता बson支持 कुछ नहीं है जन्ता को चुतियां बनाया ये लोगों ने